Hello everyone, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our youtube channel Shikshaalaya. तो आज हम बात करेंगे KVS में आप principal kaise bane सकते हैं, चाहे वो उससे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से रिलेटेड आपके डाउट्स हों या फिर सैलरी से रिलेटेड डाउट्स हों या फिर और सब चीज़ों से। तो कोशिश करेंगे कि आपको सारी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा सके, लेकिन अगर कुछ रह जाएगा तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि अगर आप KVS में यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के स्कूल्स में एज एन principal काम करना चाहते हैं तो दो चीज़ आपके लिए इम्पॉर्टेंट होती हैं। एक तो आपका होता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जिसमें कि मायने रखता है, एक तो आपकी होती है इसेंशियल क्वालिफिकेशन, दूसरा होता है आपका वर्क एक्सपीरियंस, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको दो तीन चीज़ें बताना चाहूँगी ताकि आपके जो डाउट्स हैं वो सारे क्लियर हो सके। तो अगर principal बनना चाहते हैं आप तो एज आपकी मैक्सिमम, मिनिमम आपकी 35 होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी 50 इयर्स तक एलिजिबल हो जाते हैं, ठीक है। और अगर बात करें रिलैक्सेशन की तो ओबीसी को 3 साल का ये रिलैक्सेशन मिलता है, यहीं एससी एसटी को 5 साल का रिलैक्सेशन मिलता है। यहीं बात करें हम, हाँ, यहाँ पर एक चीज़ और कि KVS में वुमेन कैंडिडेट्स को 10 इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है, लेकिन KVS में ये 10 इयर्स का रिलैक्सेशन पीआरटी, पीजीटी और टीजीटी सिर्फ इन पोस्ट के लिए होता है, यानी कि principal और वाइस प्रिंसिपल के लिए कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं दिया जाता वुमेन्स कैंडिडेट को, ठीक है। वो जो, अ, आपका कैटेगरी के अकॉर्डिंग होता है वो आपको दिया जाता है, ओबीसी को 3 साल का और एसटी एससी को आपको 5 साल का। अब बात करें आपकी एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में, तो एग्ज़ाम पैटर्न में बात करें तो 150 क्वेश्चंस आते हैं, जो कि आपका एग्ज़ाम ऑफलाइन मोड में होता है अभी तक, ठीक है। टाइम की बात करें तो 2.5 घंटे का एग्ज़ाम होता है, जो इसमें कि आपके 150 मिनट्स होते हैं और यहाँ पर कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, ठीक है। ये चीज़ याद रखिए, नो नेगेटिव मार्किंग, ठीक है। अब बात करें आपकी ज्वाइनिंग की, तो ज्वाइनिंग आपकी ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी हो सकती है, वो डिपेंड करता है कि वैकेंसी कितनी है, किस, आ, किस जगह में कितनी वैकेंसी है। अगर आपके घर के पास होंगी, आपकी प्रेफरेंस को भी मान्यता दी जाएगी, लेकिन ज़रूरी नहीं है आपकी प्रेफरेंस को ध्यान में रखते हुए ही चीज़ें करी जाएं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आपका रिटन एग्जामिनेशन जो होता है वो होता है आपका 85% का, ठीक है। यानी कि 85% का वेटेज आपका रखता है रिटन एग्जामिनेशन और फिफ्टीन, फिफ्टीन का वेटेज रखता है आपका इंटरव्यू, ठीक है, दोनों को मिला के आपका बनता है हंड्रेड। फिर आपकी कट ऑफ बनती है और जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस होता है वो प्रोसीड किया जाता है, ठीक है। तो इतना आपको समझ आ गया होगा। अब बात करें आपकी सैलरी की, तो सैलरी principal है तो ऑब्वियस ही बात है, जब आप टीजीटी, पीजीटी और इनमें अच्छी खासी सैलरी देखने को मिलती है, तो यहाँ पर आपको बेसिक पे जो दिया जाता है seventy eight thousand eight hundred, ठीक है, क्या, अ, कितना मिलता है, seventy eight thousand eight hundred आपको बेसिक पे मिलता है आपकी सैलरी का। और अगर पूरे अलाउंसेस मिलाएं, अलाउंसेस भी इंक्लूड करें और बाकी सारी चीज़ें कट कटा के आ, अ, आपकी जो सैलरी बनती है एक लाख तीस हज़ार के लगभग या फिर एक लाख पचास हज़ार के लगभग आपकी, अ, नहीं, एक लाख तीस हज़ार या फिर एक लाख, अ, इतनी अराउंड एक लाख तीस हज़ार के अराउंड आपकी सैलरी बनती है, क्योंकि डीए, हाँ, डीए आपका हाउस, हाउस रेंट अलाउंसेस, काफ़ी सारे अलाउंसेस हो जाते हैं जो कि आपके बेसिक पे पे दिए जाते हैं। तो बेसिक पे ही काफ़ी अच्छा खासा है, तो इसलिए अराउंड आपकी एक लाख तीस हज़ार सैलरी बन जाती है KVS principal as an KVS principal teacher की। अब बात करें एलिजिबिलिटी के, के बारे में, तो एलिजिबिलिटी आपकी होती है मास्टर्स आपकी होनी चाहिए प्लस आपका बीएड होना चाहिए। मास्टर्स में 45% आपके मार्क्स होने चाहिए। और देखिए ये एलिजिबिलिटी ठीक है, इतनी तो हो जाती है, लेकिन जो एक्सपीरियंस मांगा गया है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है किसी भी कैंडिडेट को केवीएस टीचर में, अ, KVS principal के लिए अप्लाई करने के लिए। देखिए या तो आप किसी ना स्टेट गवर्नमेंट के या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के स्कूल में एज एन principal काम कर रहे हो। अब यहाँ पर इन्होंने ये नहीं दे रखा कि एक साल, दो साल, दस साल, जितना भी, ठीक है, सिर्फ इतना दे रखा है कि आप किसी स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के स्कूल में आप एज एन principal काम कर रहे हो, ठीक है। और अगर, और दूसरा ऑप्शन क्या है, तीन चार कंडीशन दे रखी है, चारों में से एक भी फुलफिल करते हैं तो आप एलिजिबल हो जाते हैं। दूसरी कंडीशन क्या है आपकी, दो साल तक आपने vice principal as an vice principal काम किया हो और पाँच साल तक पीजीटी टीचर के रूप में आपने कार्यरत हो, ठीक है, तब भी आप एलिजिबल हो जाते हैं, यानी कि अराउंड सेवन ईयर्स आपने काम कर रखा हो, ठीक है। अब बात करें पीजीटी, मतलब कि खाली पीजीटी, अगर आपने पीजीटी टीचर का एट इयर्स का एक्सपीरियंस आपके पास है किसी भी, अ, सेंट्रल या फिर, अ, स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल में, तब भी आप एलिजिबल हो जाते हो, ठीक है।
अब बात करें आपके टीजीटी में, तो टीजीटी में कैसे होते हैं कि आपने 15 इयर्स तक, मतलब आपने 12 साल तक एज एन टीजीटी काम किया हो और 3 साल तक आपने एज एन पीजीटी काम किया हो, तो टोटल मिलाकर 15 इयर्स तक अगर आपने काम किया है तो आप एलिजिबल हो जाते हैं KVS principal बनने के लिए, ठीक है। और डिज़ायरेबल में अगर बात करें तो basic knowledge of computer application की आपके होनी चाहिए, ठीक है। और अगर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो मैं प्रॉपर सिलेबस भी आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगी principal का। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इंफॉर्मेटिव लगी हो, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर करें, ताकि काफ़ी जो बच्चे कंफ्यूज रहते हैं किसी चीज़ को लेकर, जो इन्फॉर्मेशन उन्हें चाहिए होती है, ताकि उन तक वो वीडियो पहुंच सके। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.